गुड मॉर्निंग दोस्तों फिर से आप मेरा चेरा देख रहे हैं और बहुत लोग मेरे को ऐसा लगता है इतना प्यार करने लगे हैं मुझसे कि उनको एडिक्शन हो गया है उनको सुबह रोज आट बजे ब्लॉग का इंतजार रहता ही है तो आज है डे 41 कल मैं डे 40 की विज 25100 में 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 को बहुत decent room मिला यह कोई suburbs सा है बहुत प्यारा लग रहा है यह और उसमें breakfast पे-इंक्लूड इंक्लूड टा कि आईडिया नहीं था कि breakfast इंक्लूड इंक्लूड इड था मैंने यह रहा अपने ब्रेक्पास करता हूं और आपको ब्रेक्पास दिखाता हूँ कस्टमरी में आपको हमेशा ब्रेकफस्स दिखाता हूँ योरप में जाके चीजे एक्सपेंसिव हो जाएंगे रश्या में चीजे बहुत अच्छी है और दोस्तों अगर आपको सेंट पीटिद भग घूमने आना आप जुरूर आओ कल भी मैंने अपने आणि पदानी इंडिया में ही दिली में ही क्या उनको पॉलीशन का ठेंशन है कार लॉबी है या क्या है दस साल की बाद गाडी को फैक्ट ना बहुत बुरा लगता है तो गुट मॉर्निंग से न्य में रसम जुप्धात है यह यह यू स्टे हेर अनली स्टें यह यह किशिए फटाब अ गर्रिविया टॉंड तॉर्ट रeंड यह 17 ना जा हुट भर्लाम जा般 Все क्णड़ शची किश्वा peki अच्वा तॉर्ट चेंड पॉन ना? क्यूमें लॉर्य यह स्टिवा है? but London, जाल रख रस्ट वा जारॉष। yeah, from Russia, today I am going to Estonia Estonia there will be some problems at border crossing they are taking lot of time because of the war so, the border crossing is not that easy it's very beautiful yeah London, Estonia yeah I'll go and see now Russia yeah Russia is beautiful Saint Peterburg is wonderful very nice I'll come back again but by flight not by car yeah thank you thank you so much bye-bye good luck thank you thank you this is definitely non-wedge it's 100% ham or pork or whatever salads and boiled egg and this is a cake type so there is no problem here and then we have we have juice we have cookies unflakes area area biscuit be have coffee have bread and we have to watch it and these are the sitting areas and here is also something here let me see what is there here is also a lot of stuff so I'll just take out my translators and then I'll ask them to ask them to ask them to ask them what are the things? So now I'll put my breakfast plate and then show them the plate. So see what I'm eating in my breakfast and now I'm eating very interesting so I'm not sure what I'm going to tell you about the plate and I'm going to see how interesting it looks like it and also how many conflicts are there and some items और भी है वह मैं इनको खाने के बाद करता हूं नहीं तो मेरा पीट भर गया तो बस इतना ही काफी है अच्छी लिए तो अभी मैं गाड़ी में बैठके फिर आपसे आगे की बाते करता हूं दोस्तों आज का ब्रेकबस्ट में को बहुत ही अच्छा लगा मुश्ली सारा व्यजी है इसमें बहुत दिनों के बाद मेरे को यहां बटर दिखाई दिया कि मैंने पर बटर लगाया कि अच्छी नहीं निकल पड़ा हूं मैं रेशियन बॉर्डर की तरफ समय हुआ है दस बच के दस मिनट मैंने अपने ओडो मीटर ट्रिप मीटर को जीरो सेट कर दिया है और जो मेरे को यह समय दिखा रहा है समय एक घंटा दस मिनट मैं यूज कर रहा हूं येंडेक्स नविकेशन आप जो की इस एरिया में और यूर्प में गूगल मैप से खही जागा अच्छी है तो देखिए आपको सामने सुबह की खीली हुई थू और एक बिलकुल शान सुन्दर शहर जैसे अभी हम मास्कोर म काले कुछ लोग आते होंगे साइड में पुलिस स्वाले खड़े हैं काड़ी को रोक लिया है अब जर्दी से यहां से निकल जाए और ऐसा पता लगा है कि बॉर्डर पे काफी भसर है बहुत ज्यादा तंग करते हैं लेकिन मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं होने वाला है अब उनकी बात भी कोई सुनता नहीं है बॉर्डर पे तो समय बताएगा कि मेरे को बॉर्डर पे जाता समय लगया यह कम समय लगया तो मैं यह सब रास्ता रात को मैंने कवर किया था अब यहां से मेरे को मुणना है लेफ्ट और वो कल वाले हाईवेर पे में आ जाओगा देखो कितना अच्छा लग रहा है यह शहर और खासकर सुबा की खीली हुई जूप में सब कुछ बहुत अच्छा लगता है यहां लगता है मेरे को रेड लाइट हो गई है अब यह दिर को रुपना पड़ेगा तो दोस्तों फिर मैं आपसे पर दिर के बाद मिलता हूँ अब शॉट शॉट क्लिप्स बनाओंगा जिसे कि बाद में अधिटिंग में टाइग देखेगा अब सरकल भी हमें रांडबाउट टेक था है जैसे कि हम अपने इंडिया में लेते हैं उसे रिफरेंड इसको हम बोलता है अंटी क्लॉक्वाइस यह में को यह बहुत अच्छा लगा यह पैदल चले वालों को बहुत रिकार्ट देते हैं वैसे तो यह रेड लाइट है अगर रेड लाइट नहीं भी हो और लोग क्रॉस कर रहे हैं तो हम रुपते है है तो इसी ओनाइस और में इस शहर की संदरता का कारण यह भी हो सकता है कि फगलूसे का में यह सबब टाउन नहीं है तोॉस्टी टाउन का स्टुर्चर डय इकदम अलग हो जाता है और सबब्स का मज़ा ही हिना है तो कभी कभी तो लगता है में пользов Trans इंटरस्ट जाता है, लोग भी आपसे ज़्यादा बाते करते है, बिदर ग्रीन लाइट है, मैं अक्रॉस कर लेता हूँ, आगे बादे गाड़ी मुड़ी हुई है, रुकी हुई है, मुड़ी हुई है, खल रातों मैं, दोस्तों, शोयाना चरी टेक एक बजे, अब इसकी मैं साउंट बंग करता हूँ, लेकिन वो मेरे को हिल्प कर रही है, रहे वाह, यहां कितना घुपसूरत है, नीचे है, मन तो यह कर रहा है कि, यहां पे भी थोड़ा सा रुकूँ, आपको दिखाओ, लोगों से बात करूँ, चुभी यहां लोग बात करेंगे, लेफ्ट में को फावर्ड कर दीजेगा, फिर देखते वक्त, मेरे को रहा, दस निवेंबर को यूके से फ्लाइ आउट करना ही, करना है, क्योंकि वो मेरा वीसा उस दिन खतम हो रहा है, तैसे मैं वीसा एक्स्टेंड करके रुख सकता हूँ, या दस निवेंबर को मैं वापस लंडन करना है, साउथ अमेरिका के, और फिर में को साउथ अमेरिका के लिए फ्लाइ आउट करना है, 12-13 जन्वरी के आसपस, तो इसलिए भी मैं एक्स्टेंड नहीं कर रहा हूँ, अपना ट्रिप, नहीं तो पता लगे कि मेरा वीसा ही निमिल पाया, में पास विंडो कम रह गई और उसमें में को बहुत ज्यादा नुक्सान हो जाएगा कि मेरा क्रूज पेट फॉर है, 100%, तो इसलिए भी ना मैं एक्स्टेंड नहीं कर रहा हूँ, नहीं तो मैं एक्स्टेंड कर सकता था, एक महीना, और जैसी जैसे मैं घुमता चला जाओंगा अभी योरोप में भी मे अब्लम नहीं है, यहां इतना ट्रैफिक नहीं है, यह आगी ग्रीव लाइट है, नौ, आठ, छे, यहांने कर दिया है यहां से, और हाईवे पे चलाना तो बिल्कुल ही असान है, क्योंकि यहां दो ही लेन होती है, तो स्पीड लिमिट 40 बोल रहा है हूँ, यह 40 पी चलता तो कोई है नहीं है, अभी बंदा मुड़े का, तो अच्छा में तो रेड लाइट ही होगी है, बोड़ूंगा का से मैं, अदेखो यह रेड लाइट भी होगी है, यह लेडी भी क्रॉस कर रही है, और अभी टेमपरेचर में बता देता हूँ, जो गाड़ी में दिखाई द मैं उतार दू, तो अब कुछ देर के बाद मैं हाईवे पर आ जाओंगा, 63 किलोमीटर डिस्टेंस है, 58 मिनिट्स दिखा रहा है, यह mostly buildings ना, सब एक ही कलर की है, और अब mostly huge of brown है, मीटे वाले कलर वाले, अब ही यह मेरे को बोल रहा है, turn left, यहां से तो चीधा है, यह क्यों बोल रहा है, मेरे को turn left, मेरा तो green है, ऐसे न यह कभी confusion हो सकता है, क्योंकि तुरा सा धिहान मेरा बोलने में भी था, यह देखिए आपको जो buildings नजर आ रही है, किती सुन्दर लग रही है, अब यह लगता एक जैसी white residential buildings आ रही है, शहर का नाम आपको याद है, दोस्तों क्य है, मैं फिर से बता देता हूँ, Piscov, P-I-S-K-O-V, और जो hotel मैं रुका था, उसका नाम है Pushkin, और उसको मैंने दिया था, डाही हजार, single occupancy, double occupancy, यह मालूम नहीं है, और उसमें breakfast included था, जो बहुत ही अच्छा था, room भी बहुत ज़्याद अच्छा था, और सबसे बड़ी ब अब लगता है, इसी सड़क से मैं highway पर connect हो जाओंगा, क्योंकि map दिखा रहा है, 46 km तक मेरे को straight जाना है, तो अब यह four lane है, जैसे जैसे मैं शहर से बाहर निकलता जाओंगा, यह two lane हो जाएगी, fuel कल मैंने भरवाई लिया था, तो मेरा tank full है, fuel कल मैंने अपने हापी भरा था यहाँ पे बहुत gas stations पे आप खुद ही फिल करते हैं, और यह बड़ा धिहान रखना पड़ेगा कि आप diesel भर रहे हैं, या petrol भर रहे हैं, कि किसी ने comments में बताया था कि अमजी सिंग जी जिन्होंने हमको indirectly बहुत जादा help कर दी थी, एक line से पूरे group का टूर जो रशिया घुसने से पहले ही खतम हो जाता, वो बच गया, तो मैं तो जिंदगी भारून का शुकर गुजार रहूंगा, कि उन्होंने मेरे को एक tip दिया, कि रशिया के अंदर आप e-visa से buy car, buy road नहीं जा सकते हैं, unfortunately हमारे organizers को ये बात नहीं पता थी, खैर उसमें कोई उनको blame नहीं कर सकते ही, क्योंकि हर बात हर लोगों को नहीं पता होती है, जैसे कि अभी उनको ये भी नहीं पता था कि नार्वा बॉर्डर से गाड़ियां cross नहीं कर सकती है, तो वो भी मेरे को जो मेरी local host से Mr. Jitender, उन्होंने दोस्तों से पूछ के बताया और फिर मैंने embassy से confirm किया, फिर मैंने राजन जी को बताया, राजन ने फिर group को बताया, ऐसे ही रश्या का e-visa के बारे में उन्होंने मेरे को बताया, और फिर मैंने आनन फानन में दो-तिन दिन के अंदर रश्यनम पैसी जाके उसको confirm किया और फिर सबका विशा लगाया, तो इस बात को तो मैं तो जिन्दगी भर नहीं भूलूँगा, मजी सिंगी अगर सुन रहे हैं, आपका एक बड़ी और तहे दिल से शुक्रिया, क्योंकि आपके कारण ये group चल रहा है अभी, ने तो ये ए नॉलिज किया है, तो मेरे को कमेंट्स में किसी ने लिखा कि किसी फ्यूल स्टेशन पर उनकी गाड़ी बन थी और पेट्रोल, डीजल की जगा पेट्रोल डाल लिया, और उनका वहाँ देड दिन वेस्ट हो गया, क्योंकि गाड़ी चल नहीं रही थी, तो बच गए, उनने लिए भी और आपके लिए भी, तो देखिए, यहां पर यह कंटी साइड है, चोटी-चोटे घर बने है, मुस्की लक्री के घर है, और कितनी ग्रीनरी है इदर, यह बंदा खड़ा है, अब इसे बात करनी की कुशिश की जाए, इसे में को देखती ही, जेब में से सिगरेट निकाली, उसको टेंशन में आगे है, यह गाड़ी कहां से आ रही है, तो यह एक प्रॉपर रिलेज है, यहां अच्छी कासी खेती बाड़ी हो रही है, फलवर लगे हो हैं यहां, आगे ते गाड़ी आ रही है, थोड़ा तो मैं और जाता हूँ, उसके बाद, अगर कोई मिलते हैं, तो लोग उसे बात करता हूँ, अगर पॉसिबल होगा तो, अगर तो पारकिंग करने वाला है अंदर यहां पर, अगर हो सकता है, यह सड़क भी आगे जाके बंद हो गई हो अभी, यहां किसी ने स्टॉल लगाया हुगा है, यहां कुछ लोकल सहड़े हैं, I just met this guy, he speaks a little English, so you have understood, I have come from India, I am driving my car to London, I have a little piece for the world. Oh, you read well, you read nice English? No, a little bit. Oh, but you could read it. No, I understand, I understand. Yeah, good, so you live here? I live in St. Petersburg, this is the village. Okay, your country home, your village home. My village, my wife, mother and father. Yeah. Is that? It is their house. Just now. Okay, I got it. I am pensioner. Okay. You have been to India? Nissan, job in Nissan. Okay, Nissan, that car. Yeah, Nissan, yes, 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 yes. Yeah, Nissan. My factory down, down, job, yes. Close, because of war? Yes, yes. Because of war? Because of war, yes. Yeah. No, what do you do? I am pensioner. So you are making the boundary here? Yes, now. Master trainer and pressure, pressure. Okay, okay. Okay, thank you very much. I will take leave. Bye-bye. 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 Now, one day, I should go up in the countryside. It will be a different experience. You will get to see. I will see if it is possible in Europe. In Russia, it is possible. Now, I am here. I have not left the highway. I have left the highway. It is possible in the south. I will receive a very nice highway. It feels like a good highway. It feels like a very nice. I mean, I believe it will get a small little clip of your family. My wife will be able to get my local people. It feels like a local person. It is hurt. The highway is hurt. It has hurt. It has hurt. परके पूछ लिया, he do you want to be record, get recorded, so she said, little shy on being recorded, so I am not recording her. आप सिर्भ उसका shoulder देख सकते हैं, उसका face नहीं मैं दिखा रहा हूं आपको. तो मिलता हूं मैं आपको अभी 32 km रहे गया border. ये पहला checkpoint है, और ये village है, जहां से वो लड़की गई थी, और ये पहला checkpoint है, मैंने यह border passport दिखाया, दोस्तों border रहे गया, 2.5 km, दोस्तों मैंने अभी diesel लिया, 15 liter और आ गया कल से जब मैंने diesel लिया था, क्योंकि border के बाद इस्टोनिया में diesel एकदम double rate से भी ज्यादा हो जाएगा, और border बस आई गया है, 1.5 km रहे गया, मैंने एक magnetic holder और लिया है, windscreen पे लगाने के लिए, तो ये एक नई जगह से आप phone के recording देख रहे हैं, बस border आ रहा है तो अब मैं सुत्रों की phone को बंद कर लिया जाए, झाँ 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 झाले फच्ट्रों की हैं, झाले एक है झाले जा प्रत देख रहे हैं, जोस्तों, बिश्वास नहीं करोगे, मैं कहां चल रहा हूँ, बालूं, मैं अच्टोनिया की धर्ती पे हूँ, रुष्या को बाई बाई यरॉरप को वेलकम, और बॉर्डर क्रोसिंग वस्च अच्छ अच्छ श्मूस सेलिंग, I am totally impressed, रुष्या वालों ने एक सेकंड भी में को तंग ने किया, तीस मिनट के अंदर में थू, तोड़े था मेरा बैक चेक किया, एक दो भी स्कैनर के थू, खोल के नहीं चेक किया, और उसके बाद रहा है, तो कुछ भी टाइम नी लगा, पंदा मिन में थू, और उसके बाद उन्हों ने का गाड़ी का इंशोरेंस ले और अब मैं आगे हो, अब मैं निकल रहा हूँ, तालिन की तरफ, तो देखो दोस्तों, अकेले होने से कितना फैदा भी है, कि कोई टाइम ही नहीं लगा, और शायद मेरे कांटेक्ट ने भी मेरे को हल्क दिया, इश्वर की मदस से, मेरे को हर जगा कोई ने कोई मिली जाता है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहां से highway Estonia का, यह देखिए, यह Estonia कितना green है, कोई यहां पर traffic भी नहीं है, क्योंकि यह border आजकल closed है, सिरफ Indian Guards को allow करते हैं, और यह प्यारा सा सबब में घर है इधर, तो अब मेरे को EC में एक्टिवेट करना है, उसके लिए मेरे को स्टेबल internet connection चाहिए, मेरा home data काम तो कर रहा है, लेकिन slow है, यहां मेरे को एक पुरानी odi नजर आ रही है, तो देखिए यह घर इधर, तो अब मैं चलूंगा अपनी मर्जी से, अपने दम पे, आप लोगों की support की बहुत जुरूरत है, मेरे को एक camper खड़ी हुई है, महां कोई देखे रहे हैं आप, कोई देखेगा तो मैं इन से बात भी कर सकता हूँ, अब कोई यह कितना बड़ी है है देखो इस घर में, और मैं आपको नजारे दिखा रहा हूँ, यहां ट्रेफिक इसले नहीं है क्योंकि यह बॉर्डर क्लोस्ट है, सिरफ हम लोगों को अलाउ किया है, वहां सामने शायद कुछ है, वह क्या है, इसको समझ में आ रहा है मेरे को, देखते हैं इसको यह देखे, अभी ना मेरा जूम देखे, एकदम स्मूध चल रहा है, दिन प्रति दिन मेरे को गिंबल यूज़ करने के लिए इसी होगा, अभी यह गिंबल का मूह यह फॉलो कर रहा है गिंबल किसी चीज को, यह अभी फिर में कुछ जल्दी बोल गया, तो मैं गिंबल को जाता हूं इधर जाना, गिंबल जा रहा है उदर, यह खड़ी है मेरी प्यारी हालेक्स, तो मैंने अभी गाड़ी में पानी गरम करने के लिए रख दिया है, आपने मे गरम करने के लिए 12V DC पे चलता है, लेकिन मेरे को थोड़ा डाउट था, तो मैंने इसको 12V DC पे नहीं चलाया, मैंने इसके लिए अलग से वाइरिंग की है, यह थोड़ा था जूम आउट जल्दी हो गया, क्योंकि मेरे को यह था कि DC वाला पोर्ट कहीं जलना जाए, सिग् यह देखिए, यह पानी गरम हो रहा है, ब्लू लाइट जल रही है, और जब पानी गरम हो जाएगा इसके अंदर यह पॉप अप परके खुल जाएगा, तो यह फ्लास्क मेने 3D थी, कुछ लोगों को मैंने गिफ्ट भी किये, तो वो लोग भी यूज कर रहे है इसको अप तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ जब बन जाएगा, और इसको मैंने यह वायर लगा के डारेक्ट बैटरी से निकाला है, तो मैंने मना भी किया था जिसको मैंने दिया था कि इसको आप डारेक्ट गाड़ी के सिक्रेट लाइटर पर मत चलाना, जो कि यह करेंट कि अगया हूँ, टालेन यहां से 280 किलोमीटर दूर है और आप यह जो देख रहे है ना पागलो जाओगे सुंदर्था देखके, कितना ग्रीन है और कितना ग्रीन है, और वेदर परफेक्ट है, यह देखे यह पुराने लकड़ी के घर है, यह पीछे इसके मेरे को पुरानी यह रशिया छोड़के मैं एस्टोनिया में गुसा हूँ तो आप वही है, तो रशिया तो इसके सामने फीका हो गया एकदम, तो बदन ही आगे जाके क्या क्या होगा है, यह देखिए क्या है, क्या ब्लू स्काई है, दोनों तरफ जंगल है एकदम, और उसकी अंदर अकेला मैं चल रहा हूँ, एक गाड़ी अभी लोकल गई है, यहां से, यह देखिए क्या सुन्दर लग रही है, यह मेरी हाइलेक्स, और बॉर्डर पे जैसे मैं आपको बताई चुका हूँ, मेरे को तो कुछ भी नहीं हुआ, फट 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 फट, दोनों बॉर्डर थे मैं क प्रूज लेकर, तो मिलता हूँ दोस्तों आपसे बहुत जल्दी एक और नए क्लिप में मज़ा आएगा, आपको बहुत मज़ा आने वाला है, बने रही है, योरप तो मेरे को लगता है फाडू होने वाला है, एकदम फाडू है, दोस्तों क्या नजारे हैं, बस, दिल, संबल लगी नहीं रहा है, एकदम मूड़ उड़के जा रहा है, दोनों तरफ जितना आप कैमरे में जो देख रहे हो, आप उसको टेंस से मल्टिप्लाई कर देना, उससे भी ज़्यादा खूबसूरत है, दोनों तरफ जहां तक नजर जा रही है, ग्रीन ही ग्रीन है, यहा काफी दूर-दूर के बाद लकडी के घर नजर आते हैं, घरों के बाहर एक दो गाड़ियां खड़ी भी नजर आती है, और ट्रेफिक तो ही नहीं इसके उपर, मैं जा रहा हूँ तालेन, केस्टोनिया का कैपिटल, अभी गाड़ी को न मेरे को तेज चलाने का मनी नहीं कर पारी है, बहुत ही खुबसूरत, बहुत ही खुबसूरत, सब कुछ फीका होगे अभी तक, जब से मैं दिल्ली से चलाओं 15 अगस को, जो देखा है सब फीका पढ़ रहा है इसके सामने, तो आगे आगे पता नहीं क्या होगा योरोप में, एक तो कहना यहाँ पे कोई भी व पूरी तनहाई है और उस तनहाई में मैं अकेला, वाह, क्या मज़ा आ रहा है एकडम, क्या मज़ा आ रहा है, आप लोग भी दिल थामके बैठीए, कहीं आपका दिल आपके इचाती से भार ना निकल आए, बहुत खुबसूरत जगा है, बहुत ही खुबसूरत जगा है, अ अबिना मैं फोन को अपने राइट साइड पर नहीं कर सकता हूँ, तो एक चोटा ता गौब है, उसके इंदर मुच्छे से साथ-अट घर होंगे, चार घर एक साथ है, फिर थोड़ा ता गैप है, फिर चार घर एक साथ है, वो हो सकता चारो एक ही का घर हो, या बहुत आखों के सामने से हटा दिये जाएं, सच में यार दोस्तों, सच में, कभी नहीं सोचा था कि ऐसा भी कुछ देखने को मिलेगा, लेखता हूँ, आगे कहीं कुछ खाने पीने का कुछ आता है, तो मैं कुछ लोगों से बात करता हूँ, एस्टोनिया पे 50% लोग बॉर्डर पे, कस्टम्स में और इमिग्रेशन में इंग्लिश बोल रहे थे, और बहुत कुछ से बहुत हेलफूल थे, इतना ग्रीन कैसे है यार दोनों तरफ, बहुत ग्रीन है, और मेरा इस समयना होम डीटा चल रहा है, जो मैंने 5889 का 10GB पैक लिया था, जीयो का, इंटरनेशनल रोमिंग एक्टिबिटेड है, लेकिन मैंने कोई रोमिंग पैक में लिया, सिर्फ डेटा पैक लिया है, और जो मैंने रश्या में सिम लिया था, MPC का उसमें काम करना बंग कर दिया है, अब मेंने को एक E-SIM लेना है, डेटा के लिए, तो मैं वही सुच रहा था कि ये वाला जो नेटवर्क मेरा आ रहा है, होम डेटा का, ये कितना अच्छा है, स्वाउंग है, तीन लाइन में तो आ रही हैं इसमें, कभी ना खतम होने वाला सिल्सिला है, तो कुछ समय के बाद अगर कुछ और डिफ्रेंट आएगा तो मैं आपको दिखाता हूं, तो ये मैं पिटूर बं में एंट्री कर रहा हूं, गाड़ी को करता हूं कहीं पर पाक, तो पाक करने के जगह तो मिलनी चाहिए, शयद आगे मिल जाएगी, करता हूं, भाला सिल्सिला आएगा तो मैं एंट्री कर दो मिलनी चाहिए, दोस्तो मुझसे राई ही नहीं गया मैंने अपनी प्यारी हाइवेक्स को सड़क के किनारे रोका गाडी में थे फुदक के बाहर आया और मैंने का जरा ये नजारे में आपको दिखाता हूँ यह गाड़ी जारी है यह देखो सामने लिखा है टालिन बन बन टू टार्टू 67 किलो मीटर यह देखिए यह पता नहीं क्या बना हो यह समझ में नहीं आ रहा है तो यह कोई बिल्डिंग सी है इसके अंदर दर्वाजा भी लगा हुआ है और यह है देखिए आपको दिखाई दे रहा है जो मैं कहा रहा था कितना सुन्दर नजारा है और मैं इस समय टी-शिर्ट में हूँ और यहां सामने देखिए पता नहीं क्या उगाओ है मैं आपको दिखाता हूं यह देखिए अब मैं जाडियों से जा सकता हूं उसको देखने के लिए लेकि मैं नहीं जा रहा क्योंकि न इस चकर में लेट होता जा रहा हूं मेरे को पहुंचना भी है तो देखा आपने दोस्तों क्या सुन्दर नजारे हैं और यहां के ट्रक यहां के कार्ज सब बहुत बढ़िया है तो जिन को पता होगा न यह क्या है इसके बारे में आप ज़रा जुरूर कमेंट मे मेरे को बताना तुम है किसी के प्याल में दिल सुबार्शाद दोस्तों टालिन आ गया है और आज का मेरा डिस्सेंस टेवल हुआ है 350 किलो मेटर्स पाँची किलो मेटर और जोड़ दीजे होटल तक अब मेरे को थोड़ा एलर्ट होके गाड़ी चलानी है क्योंकि हाइवे खतम होगया है सिटी में आ गया हो मैं 5.4 किलो मीटर्स दूर है मेरा होटल जो अनलाइन भूक हो चुका है मेरे को अब लेन चेंज वगएरा कभी देखना पड़ेगा घ्यान से आगे ग्रीन लाइट है अरो सीधी है तो शैद में चल सकता हूँ यहां इन्होंने टाइमर ने लगाया हुआ है यहां इन्होंने ल कल तो कुछ एक्स्प्लोर नहीं होगा मैं सीधा निकल जाओंगा सुबह मेरे को क्रूज के लिए निकलना है हेल्सिंकी के लिए यहां पर सारी यह गाड़ियां मुसली मेरे को बड़ी हाई-end नजर आई है यह मैं कहा रहा हूँ कि टाइमर होने से थोड़ा था ना कन्वीनियन्ट होता है यहां मेरे को आगे जाके ना राइट टन लेना है तो आई शुड स्टार्ट चेंजिंग माइ लेने कम इंदा मिटल लेने कि देख वे बगल में ट्रैम चल रही है कितनी सुन्दर तीन डब्बे हैं इसके अंदर बहुत ही खूबसूरत लग रही है एकदम परे ट्रैम सामन स्यारिये देखिए दोस्तों इनकी जड़ाई कम है लंबाई में तीन डब्बे है लोग ने लेन चेंज किया है मैं भी लेन चेंज करता हूं इस सामने देख रहे हैं बड़े बड़े टावर नुमा बिल्डिंग्स हैं अब यह क्या है शॉपिंग मॉल्स लग रहे हैं मेरे को यह एक पर लिखा है माई शूशी इस्टोनिया में लैंगविज कौन सी चल रही है कुछ तो इंग्लिश लग रही है आगे जैसे यह लिखा है केस्कलिन सेंटर और कुछ इंग्लिश नहीं भी लग रही है यह देखे आपको भी नदर आएगी ट्रैम यह अब मेरा होटल 1.3 किलो मेटर रह गया है मेरे को यहां से राइट टन लेना है यह क्लिप को मैं बनने दे रहा हूँ क्योंकि आप बहुत ही खूबसूरत यूरप का पहला शहर देख रहे हैं इस्टोनिया तो आप मेरे को लग रहा है कि आने वाले व्लॉक्स में खतरनाक मज़ा आने वाला है लेकिन मेरे को हाथ के हाथ बहुत ध्यान से गाड़ी चलानी है अब मैंने वो स्ट्रेट रोड छोड़ के दूसा रोड ले लिया है लेफ्ट पे सैकिल की शोरूम नजर आया मेरे को बाकी सब अच्छा लगा है शायद रेड लाइट पे टाइमर भी होता तो और भी अच्छा होता यहां की पॉपुलीशन भी लगता है मेरे को बहुत काम है यहां ओपर देख रहे हैं लेफ्ट राइट पे रेड क्रॉस लगा हुआ है और दो स्ट्रेट अरुस बने में मतलब दोनों लेन स्ट्रेट जा सकते हैं बस अब रेड के बाद जो येलो हुआ मतलब एक सेकिंड भी नियुआ उसके बाद ग्रीन हो गया ऐसे रिवर्स में भी एक और ग्रीन है फुल कंसेंट्रेशन से गाड़ी चलानी पड़ रही है ये कई कोई मिस्टेक ना हो जाए पहला दिन है ना येरोप में धीरे-धीरे आपसेट हो जाएंगे दो-चार दिन में आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा आप ये ग्रीन है अब ये देखो अब ये फ्लैश हुई न मैं रुग गया पिछली वारी एकदम मैं इस जगह पे था जब ये फ्लैश हुई 800 मीटर दूर रह गया है दोस्तों होटल तो मैं जब तक इस क्लिप को चलने देता हूँ आप नजारों का मज़ा लीजिए ये थोड़ी ना विंड्स्क्रीन गंदी है यार ये भी में को ध्यान रखना है ये क्यों गंदी है ये सब मच्छर मरे ना उसके कारण है ये तो आगे से शाम के टाइम में मैं गाड़ी को रोक के स्क्रीन को साफ कर लूँगा सिटीज में घुसने से पहले क्योंकि जब आप हाई स्पीड पे चलते हैं ना 100-110 तो बहुत सारी मच्छत स्क्रीन पे आखी चिपक जाते हैं शहीद हो जाते हैं आइफोन 16 का आड़ शुरू हो गया रिपल नाइन डबल नाइन यूरो से शुरू हो रहा है ये स्टार्ट्स विद ऐसा मेरे को समझ में आ रहा है 1000 यूरो से आइफोन 16 शुरू हो गया है बिकना शायद ग्रीन हो गया है यहां पे ना लेफ्ट और स्ट्रेट का अलग सिगनल था रश्या में नहीं था तो वहां थोड़ा कन्फ्यूजन होता था राइट भी खुलता था और उदे अख जाकिस्तान इस तो नहीं अब मैं यहां से लेंड चेंज करता हूं अब तो में को लग रहा है जल्दी से होटल आ जाए यार चलाने में थोड़ी सी स्ट्रेस है किसे बता लगेगा हाँ दिख गया आप लोगों को दिखा दोस्तों डॉरिल आप इसकी पार्किंग कहां होगी मैं क्रीब आट बजे होटल में चेक इन कर लिया था यह मेरा रूम है तो जैसे कि मैं हमीशा आपको दिखाता हूं यह दो लोगों के लिए तो बहुछ चोटा है एक के लिए बेखुल मस्त है यह मेरा सब समान सेट कर दिया मैंने और यह दो बैक्स यह दो बैक्स वहाँ पे सिरफ स्कैन में गये थे रेशन बॉर्डर पे और यह मेरा चोटा सा एलेक्टिक हीटर है यह रेडी तू इट पालक पनीर है गरम हो गया है यह देखना पड़ेगा उसके लिए क्या करना है तो आपने रूम देख लिया भाई लोगों और यह वाश्रूम है जो आपको देखना है बस तो सब रेडी है अब मैं अपना डिनर करता हूं उसके बाद बैटना पड़ेगा तीन गंटे ब्लॉगिंग अपना वी लॉग को